This is Innovledia.
Hello and welcome. इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि Autodesk Maya में Scale Tool का यूज़ कैसे करते हैं। ऑल राइट, यहाँ पे अगर टूल बॉक्स में आएंगे तो जो सबसे लास्ट टूल है वो है Scale Tool और इसका शॉर्टकट हो गया आर। अगर आप कीबोर्ड पे आर प्रेस करेंगे तो Scale Tool एक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आप इसके बाद किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे स्केल का हैंडल्स शो होगा। यहाँ पे भी आपको दिख रहा है एक्स, वाई और जी तीनों में एक एक क्यूब बना हुआ है छोटा छोटा, और एक बीचों बीच में क्यूब बना हुआ है। और यहाँ पे भी मूव टूल का जैसा तीन स्क्वायर्स अवेलेबल है, रेड, ब्लू एंड ग्रीन। ठीक है, तो यानी कि इसमें भी सात हैंडल्स अवेलेबल है, वन टू थ्री, फिर फोर फाइव सिक्स और बीच वाला हो गया सेवन। टोटल सेवन हैंडल्स अवेलेबल है स्केल करने के लिए ऑब्जेक्ट्स को। तो अगर हम लोग इस वाई वाले हैंडल पे क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो ऑब्जेक्ट क्या होगा, वाई डायरेक्शन में स्केल अप स्केल डाउन होगा। ठीक है, अगर हम लोग एक्स में करेंगे तो एक्स में स्केल अप स्केल डाउन होगा। ठीक है, हम लोग इसे स्क्वीज कर सकते हैं, ऐसा स्ट्रेच कर सकते हैं, ये स्केल अप स्केल डाउन हो रहा है। ठीक है, बड़ा छोटा हो रहा है सिर्फ एक्स डायरेक्शन में। और अगर हम लोग चाहें तो जी डायरेक्शन में भी ऐसा स्केल अप स्केल डाउन कर सकते हैं, बड़ा छोटा। और अगर हम लोग बीचों बीच पे क्लिक एंड ड्रैग करेंगे, इस बीच वाला जो क्यूब है इस पे अगर क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो ये proportionally scale up and scale down होगा। ये proportionally scale up scale down करने के लिए हम लोग का बहुत काम आता है। बट अदर देन दैट और तीन हैंडल्स यहाँ पे मौजूद है जो कि आप मूव टूल अगर आप यूज़ किए हैं तो आप समझ सकते हैं कि कैसे काम करेगा। ये ब्लू वाला जो स्क्वायर है इसका मतलब है कि ब्लू वाला जो डायरेक्शन यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा। उसके अलावा एक्स और वाई जो एक्सिस है वहाँ पे स्केल अप होगा, मतलब इस डायरेक्शन में ऐसे। ठीक है, इस तरह से वो स्केल अप स्केल डाउन होगा। जो भी कलर का वहाँ पे स्क्वायर बना हुआ है इसका मतलब अगर उस स्क्वायर पे अगर हम लोग क्लिक करते हैं तो वो वाला जो डायरेक्शन जो है वो कांस्टेंट रहेगा, बाकी जो दो डायरेक्शन है उस पर हम लोग का वर्क होता है, मतलब उस पर मैनिपुलेशन होता है, यानी कि वहाँ पे स्केल अप स्केल डाउन होगा। अगर रेड वाले पे अगर मैं क्लिक एंड ड्रैग करूँ तो यहाँ पे जो जी एक्सिस है और जो वाई एक्सिस है ये दोनों स्केल अप होगा एक साथ और स्केल डाउन भी होगा। ठीक उसी तरह अगर मैं ग्रीन वाले स्क्वायर पे क्लिक करता हूँ एंड ड्रैग करता हूँ तो वाई कांस्टेंट रहेगा, यानी कि वाई में कोई स्केल अप स्केल डाउन नहीं होगा, बट एक्स और जी डायरेक्शन में स्केल अप स्केल डाउन होगा। ठीक है, स्क्वायर वाला जो हैंडल से ये उतना इजीली काम नहीं आता बिकॉज ये आपको भी जल्दी समझ में नहीं आएगा कि कब ऐसा यूज़ करें, बहुत रेयरली इसका यूज़ होगा। मेनली ये तीन हैंडल और ये जो बीचों बीच वाला हैंडल ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है proportionally scale up scale down करने के लिए, और बाकी ऐसे भी ये तीनों यूज़ होता ही है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग Maya में ऑब्जेक्ट्स को scale up and scale down कर सकते हैं Scale Tool का यूज़ करके। ऑल राइट, बाकी का टूल्स, कमांड्स एंड ऑप्शंस मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। Until then, thank you.